Hello friends and welcome back to my channel. आज हम एक और informative video लेके आए हैं how to take care of your ears, जिसमें हम बात करने वाले हैं कुछ मेन पॉइंट्स की और हम तोड़ने वाले हैं कुछ मिथ्स को। तो हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। नंबर वन, आप में से कितने लोगों को लगता है कि कान में तेल डालना कान को साफ़ करने के लिए बहुत ज़रूरी है? I am sure बहुत सारे लोगों को लगता होगा, क्योंकि मेरे पास तो क्लिनिक्स में ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो मुझसे कहते हैं कि आ, कान साफ़ करने के लिए हम कान में तेल डाल सकते हैं क्या, और वो भी कभी-कभी तो कहते हैं कि तेल को गर्म करके डाल सकते हैं क्या। सो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी नहीं, आप बिग नो, हम कान के अंदर तेल नहीं डालेंगे और कान में गर्म करके तेल तो बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि जो हमारा कान का पर्दा होता है वो बहुत ही पतला होता है। कई बार हमारे पास पेशेंट्स आते हैं जिनका कान एकदम ठीक था, लेकिन क्योंकि उन्होंने जस्ट लाइक that कान साफ करने के लिए कान में तेल डाला और कान में प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई। तो फर्स्ट पॉइंट इज कान में तेल नहीं डालना है। उसके बाद सेकेंड मिथ, बहुत सारे लोग हैं जो कॉटन टिप्स से या फिर पिन से, हेयर पिन से कान साफ करते हैं। सो देखिए, कान में वैक्स होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है, सभी के कानों में होता है। एक्चुअली आपको जान के हैरानी होगी कि कान में वैक्स होना एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। वो हमारे को आ, कान में जो भी डस्ट आ रहा है या इंसेक्ट आ रहा है वो डायरेक्ट पर्दे पे जाके ना चिपक जाए, इसीलिए कान में थोड़ा बहुत वैक्स सबके बनता है। नो डाउट अगर आपके कान में ज़्यादा वैक्स बन रहा है जो आपको ट्रबल कर रहा है, तो उसके बाद आपको ईएनटी के पास जाना है। वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे कि क्या ईयर ड्रॉप से वो वैक्स क्लीन हो सकता है या फिर कोई प्रोसीजर करके वो वैक्स हमें रिमूव करना पड़ेगा। पर प्लीज़ जब हम घर में ईयर टिप्स, हेयर पिन्स इस तरह की चीज़ें यूज़ करते हैं, पहली चीज़ पिन्स आपके कान को हार्म कर सकती हैं, आपके पर्दे में छेद भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़, जब हम टिप्स को यूज़ करते हैं और वैक्स निकालने की कोशिश करते हैं तो जो वैक्स आपके टिप्स पे चिपक जाता है वो तो ठीक है, बट जो हमारा हार्ड वैक्स होता है जो टिप से बाहर नहीं आ पा रहा, हम एक्चुअली उसको पुश कर देते हैं कान की तरफ और अंदर जाने के लिए, जो कि अगेन आपके कान को हार्म कर सकता है। So please a big no to ear tips and hair pins, please नहीं यूज करिए। उसके बाद आ, हमें बहुत ही नॉर्मल लगता है पूरा दिन कान पे हेडफोन लगा के रखना एंड बहुत लाउड वॉल्यूम पे म्यूज़िक सुनना या फिर पार्टीज़ में जाना, पब्स में जाना, कॉन्सर्ट्स में जाना। सो, हमें पता होना चाहिए कि noise exposure से भी हमारे कान की hearing डैमेज हो सकती है एंड एक्चुअली कई कंडीशंस में वो परमानेंटली डैमेज हो सकती है। एंड uh, हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक हम कितनी देर तक नॉइज़ के एक्सपोजर में हैं एंड सेकंड कितनी लाउड वॉल्यूम है। सो, भले ही अगर बहुत लाउड वॉल्यूम है, आप कुछ सेकंड के लिए भी noise exposure आपका हुआ है, आपको आपका hearing अफेक्ट हो सकता है।
और अगर वो बहुत लाउड नहीं है, थोड़ा लाउड है एंड काफ़ी लॉन्ग ड्यूरेशंस के लिए आप उसके एक्सपोजर में है, देन ऑल्सो आपका hearing अफेक्ट हो सकता है। So please again big no to noise exposure, थोड़ा सा अवॉइड करिए। ईयर प्लग्स आप यूज़ कर सकते हैं, ईयर प्रोटेक्टिव डिवाइसेस यूज़ कर सकते हैं जिससे आप अपने कानों को बचा सकते हैं। उसके अलावा हम में से कितने लोगों को पता है, जब हमारे घर में बच्चा कोई नया पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी होता है, तो हमें उसका भी hearing स्क्रीनिंग कराना चाहिए। यस फ्रेंड्स, हम में से बहुत लोगों को नहीं पता है, बहुत आ, सारे हॉस्पिटल्स में new born hearing screening compulsory हो चुकी है। तो जब बच्चा पैदा होता है तो हम जस्ट स्क्रीनिंग कर देते हैं, बट अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये नहीं पता है। सो फ्रेंड्स, आपके घर में या इवन आस पड़ोस में किसी फ्रेंड के घर में कोई न्यूबॉर्न बेबी डिलीवर हुआ है तो उन्हें इस बारे में ज़रूर बताएं कि अपने कान का न्यूबॉर्न hearing स्क्रीनिंग कराइए। यूजुअली ये टेस्ट हम O A E, oto acoustic emission से कराते हैं। आप प्लीज़ अपने Audiologist को कंसल्ट करें, वो आपको बेटर गाइड कर पाएंगे और न्यूबॉर्न hearing स्क्रीनिंग कर पाएंगे। चलिए, ये बात तो हो गई न्यूबॉर्न बेबीज़ की, बट आपने अपना hearing test लास्ट टाइम कब कराया था? कब? सो प्लीज़ अगर आ, हम सभी को एटलीस्ट सिक्स मंथ्स में एक बारी अपना hearing test ज़रूर कराना चाहिए। आ, जैसे कि अभी काफ़ी लोग अवेयर हो गए हैं, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, ये सारे लेवल्स हमें पता रहते हैं। And recently due to Covid even हम S P O two levels भी अपना चेक करते रहते हैं, बट hearing लेवल चेक नहीं करते हैं। स्पेशली अगर आपको आ, कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिनकी वजह से आपको hearing loss होने का चांसेस है, इवन तो अभी तक नहीं है, इट्स गुड, आगे हो भी ना, बट फिर भी हमें hearing test कराते रहना चाहिए। कंडीशंस लाइक हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, कोई भी एक लंबी बीमारी हुई है, कोई ऐसी दवाई हमने यूज़ करी है जो कान की hearing पे अफेक्ट डाल सकती है, अगर आपकी कीमोथेरेपी चल रही है या कोई और भी मेडिकल कंडीशन है, आप अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। अदरवाइज छः महीने में एक बारी hearing test कराने में कोई हार्म नहीं है। हम सभी को अपने hearing थ्रेशोल्ड्स पता होने चाहिए। अगर सपोज आपको कोई भी hearing डिफ़िकल्टी लग रही है, आपको लग रहा है कि शायद ऐसा डाउट है, मैं कुछ साउंड्स कभी मिस कर देता हूँ या फिर आ, कुछ साउंड्स पे मैं गलत जवाब दे देता हूँ, या मुझे आजकल लोग टोक रहे हैं, कुछ भी कुछ भी ऐसा डाउट लग रहा है, तो आप अपना pure tone audiometry P T A test immediately कराइए। आपको अपने hearing थ्रेशोल्ड्स पता होने चाहिए। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो।
अगर आपको लगा हो तो आप जिन जिनको ये इंफॉर्मेशन आगे पहुंचाना चाहते हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, लाइक करना कंसीडर कर सकते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी कंसीडर कर सकते हैं। ऐसी और भी छोटी मोटी वीडियोस और अपडेट्स एंड इवन बहुत सारे वेबिनार्स, सी आर ईज का इंफॉर्मेशन मैं अपने Instagram पे अपडेट करते रहती हूँ। तो अगर आप उसके लिए भी अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पे। तब तक के लिए बाय बाय।